नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Maha khabar. आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो हमें सब्सक्राइब करें, शेयर करें। निशिकांत दुबे भारतीय जनता पार्टी के बड़बोले नेता हैं और इन दिनों अपनी डिग्री को लेकर बौखलाए हुए हैं। इसी बौखलाहट में उन्होंने अंड शंड बकना शुरू कर दिया है। यह पहली बार नहीं है जब दुबे जी बौखलाए हुए हैं और सत्ता की अपनी धमक में ये भूल बैठे हैं कि किसी भी सभ्य समाज में एक चुनी हुई नेता के लिए ऐसे शब्द का इस्तेमाल करना न सिर्फ गैर कानूनी है बल्कि वो घटिया मानसिकता का सूचक भी है। काश दुबे जी को इतनी बात समझ में आती तो इतना बवाल ही नहीं होता। सही कहते हैं, डिग्री तो खरीद लेंगे लेकिन तमीज और संस्कार कहां से खरीदेंगे। खैर, भारतीय जनता पार्टी के लोगों से ऐसी उम्मीद की भी कैसे जा सकती है जब उनके प्रधानमंत्री ही संसद भवन में खुलेआम रेणुका सिंह पर टिप्पणी करते हुए उसे ताड़का बताते हैं। शशि थरूर की पत्नी को 50 लाख की गर्लफ्रेंड बताने के अलावा सोनिया गांधी को राष्ट्रीय विधवा बताते हैं। सरेआम ममता बनर्जी को दीदी ओ दीदी कहकर मजाक उड़ाते हैं। उनके सांसदों से तमीज की उम्मीद करना बेमानी है और निशिकांत दुबे जैसे माफिया से तो बिल्कुल भी नहीं की जा सकती है। हुआ ये कि बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे के एक ट्वीट पर बवाल मचा हुआ है। उन्होंने बिना नाम लिए पश्चिम बंगाल के सांसद mahua moitra और झारखंड के विधायक दीपिका सिंह को नगरवधू की संज्ञा दे दी। tmc सांसद mahua moitra nishikant dubey की डिग्रियों पर लगातार सवाल उठा रही हैं। nishikant dubey ने एक ट्वीट किया जिस पर सवाल उठ रहे हैं। सवाल कि क्या एक सांसद किसी महिला के लिए ऐसी उपमा का उपयोग कर सकता है? दुबे ने एक महिला सांसद को एक महिला विधायक का जिक्र करते हुए वैशाली की नगर वधू का उदाहरण दिया। उन्होंने कहा कि सांसद पश्चिम बंगाल की हैं और विधायक झारखंड की। लोग इसे क्रमशः mahua moitra और दीपिका पांडे सिंह से जोड़कर देख रहे हैं। दिल्ली महिला आयोग के अध्यक्ष स्वाति मालीवाल ने इसकी निंदा की है तो congress प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने congress की तरफ से केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी से जवाब मांगा है। वहीं जब Maha khabar की बात दीपिका सिंह से हुई तो उन्होंने बताया कि nishikant dubey कोई काम नहीं करते और केवल लाइजनिंग का काम करते हैं। उनकी डिग्री पर जब सवाल उठाया गया तो वो पर्सनल आक्षेप करते हुए वैश्या जैसी शब्दों का इस्तेमाल करने लगे। वाकई ये नीचता की पराकाष्ठा है। दरअसल तृणमूल congress की सांसद mahua moitra nishikant dubey की एमबीए की डिग्री को लेकर हमलावर हैं। वो दावा कर रही हैं कि nishikant dubey की डिग्री फर्जी है।
उन्होंने बीजेपी सांसद की पीएचडी डिग्री पर भी सवाल खड़ा किया है। उधर झारखंड से congress विधायक दीपिका पांडे सिंह ने भी उन्हें फर्जीकांत दुबे कह दिया है। इन हमलों से निशिकांत दुबे ने ट्विटर पर आपा खो दिया और इशारों में दोनों महिलाओं को नगर वधू की संज्ञा दे दी। अब मामला तूल पकड़ता जा रहा है और निशिकांत दुबे को उनके ही ट्वीट पर लोग लगातार ट्रोल कर रहे हैं और भाजपा के चाल, चरित्र और चेहरा उजागर होने की बात कर रहे हैं। congress विधायक दीपिका पांडे सिंह ने महुआ के ट्वीट को शेयर करते हुए निशिकांत दुबे को फर्जीकांत दुबे कहा था और उन्होंने दावा किया था कि डिग्री को लेकर सवाल पूछे जाने पर सांसद ने उन्हें ब्लॉक कर दिया है और उसके बाद दुबे जी लगे उनको गरियाने। शर्म कीजिए महाराज, सब जानते हैं कि आप किस लायक हैं और आपने गोड्डा में क्या गुल खिलाए हैं। वैसे भी निशिकांत दुबे के दिन लद गए हैं क्योंकि देवघर डीसी मंजूनाथ भजंत्री ने इन पर इतने केस लादे हैं कि इस जन्म में इनको इससे पार पाना मुश्किल होगा और इसके लिए वो अपने आका के तलवे चाट रहे हैं ताकि थोड़ी राहत मिले और हो सके कोई कसर बची हो वो इन महिलाओं ने पूरी कर दी है।